Welcome to all, स्वागत आप सभी का R S sir YouTube channel पे। और हम आ चुके हैं एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ में। जी हाँ, जिसके रिगार्डिंग आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, काफ़ी ज़्यादा आपके डाउट्स हैं, उन डाउट्स पे बात करने वाले हैं और कुछ ऐसी उम्मीदें, कुछ पॉइंट्स के साथ में यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ कि navy की एंड से जो अपकमिंग vacancy है उसको लेकर क्या सरप्राइज मिल सकता है और age limit को लेकर मैं कुछ पॉइंट्स आपके क्लियर करूंगा, क्योंकि सबसे बड़ा जो डाउट बच्चे का आ रहा है वो आ रहा है age limit को लेकर कि सर मैं एलिजिबल हूं या नहीं, एज क्राइटेरिया क्या हो सकता है, तो मैं कुछ चीज़ें क्लियर कर दूं। ठीक है, अगर एज रिलैक्सेशन मिलता है तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन प्रेजेंट सिनेरियो में जो अगस्त 2022 जो बैच आपका आने वाला उसके लिए age limit एक बहुत बड़ा सवाल है बच्चे का। तो सबसे पहले मैं age limit पे बात करूंगा विथ प्रूफ, उसके साथ में उसके बाद में मैं यहाँ पे क्या आपको सरप्राइज मिल सकता है उस पे बात करेंगे। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, navy से अपकमिंग vacancy को लेकर आपका कोई डाउट नहीं बचेगा और अगर ये बड़ा सरप्राइज मिला तो बहुत बड़ा धमाका होगा, लेकिन उसका बेनिफिट किसको मिलेगा और किसको नहीं, ये वीडियो आपको देखना है। सबसे पहले अपन age limit with proof देख सकते हैं। ऑफिशियल साइट है जो navy की, उस पर अपना जाएंगे, खुद आप चेक करिएगा वीडियो के बाद में, पहले वीडियो पूरा समझिए, उसके बाद में आप चेक करिएगा और मुझे कमेंट करके चेक करने के बाद में कमेंट आके कमेंट जरूर करिएगा। ऑफिशियल साइट अपन जब जाएंगे navy की, उसके बाद में यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन आएगा करियर एंड जॉब्स का, वहां पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में एक ऑप्शन खुलता हुआ आपको नजर आ रहा है, जैसा कि आप देख रहे होंगे एम आई एलिजिबल। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में आपके पास एक इस तरीके का फॉर्म आएगा। इस फॉर्म में देखिए, अगर मैं डीओबी यहाँ पे 1 अगस्त 2002 भरता हूं, उसके बाद में यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लिया, हाईएस्ट जो आपकी क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ साइंस हमने सेलेक्ट कर ली, बाकी चीजें मैंने नहीं भरी है। और मैंने जब इस पे check check my eligibility now पे क्लिक किया तो मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि यहाँ पर जो अगस्त बैच, सबसे बड़ा सरप्राइज यही है, सबसे बड़ा सरप्राइज ये है कि navy की ऑफिशियल साइट पे उन्होंने अगस्त 2022, अगस्त 2022 यानी बच्चों को अगस्त बैच पे ट्रेनिंग पे भेजना है। अगर बच्चों को अगस्त बैच पे ट्रेनिंग पे भेजना है तो मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, एग्जाम कब होगी, उसका रिजल्ट कब आएगा, मेरिट कब आएगी और कब बच्चों को ट्रेनिंग पे भेजना है, इन बातों को गौर से समझिएगा, एक एक पॉइंट पे बात करूंगा। तो पहली चीज तो कि कौन सा बच्चा एलिजिबल है, प्रेजेंट सिनेरियो जो ऑफिशियल साइट पे क्राइटेरिया उन्होंने बना रखा है अगस्त बैच के लिए कि 1 अगस्त 2002 अगर आप डीओबी डाल रहे हो या उसके आगे का डीओबी डाल रहे हो तो आपको एलिजिबल बता रहा है। अगर मैं यहाँ पे 30 जुलाई भी डालता हूँ ना, अगर मैं 30 जुलाई भी 2002 में डालता हूँ तो ये मुझे वहां पे एलिजिबल नहीं दिखाता है। तो पहली चीज तो ये कि प्रेजेंट सिनेरियो जो है उसके हिसाब से आपका यहाँ पर 1 अगस्त 2002 से ऊपर वाले बच्चे हैं वो आने वाली navy की vacancy के लिए एलिजिबल हैं।
ये चीज क्लियर कर लो। अब आप यहाँ पे मैंने बता दिया तो आपको साइट पे जाके तसल्ली के लिए चेक कर लो, अदरवाइज विश्वास है मेरे पे तो ये ऑफिशियल साइट के मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगाए हैं, ये ऑप्शन लगाया, ये स्क्रीनशॉट आपका ऑफिशियल साइट से चेक करके यहाँ पर मैंने लगाया है, ये ऑफिशियल साइट से लिया है, चाहे वो डबल ए का हो चाहे एस एस आर का हो, अगस्त बैच आपका यहाँ पर दिया गया है। तो पहली चीज तो ये कि Navy का जो age limit है आने वाले vacancy को लेकर, उसमें क्राइटेरिया 1 अगस्त 2002 से इंक्लूड एज, ये 1 अगस्त भी इंक्लूड है, 1 अगस्त भी इंक्लूड है या उससे बाद का है तो आप उसके लिए एलिजिबल है। उससे नीचे आ रहा है तो ये प्रेजेंट जो क्राइटेरिया वो कहता है कि उसके लिए एलिजिबल नहीं है, लेकिन इसमें एज रिलैक्सेशन वाली कोई बात यहाँ पे मेंशन नहीं की गई है। अगर बाय the way ऊपर वाले की कृपा रही, मेहरबानी रही, अगर एज रिलैक्सेशन मिल गया तो अपने जो शेर, जो भूखे शेर हैं वो गर्दा उड़ा देंगे बेहतरीन लेवल पे, क्योंकि वो कहते हैं कि लास्ट चांस में जी जान लगा देंगे सर, बस एक मौका तो दे हमारे को, और उसी मौके की तलाश में है। और इस बार अगर वो मौका मिलने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। मैं कुछ फैक्ट्स पे बात करूंगा, आप मुझे एक बात बताइएगा, ये जो मैंने लाइन लिखी है, अगर मिला अपने को बहुत बड़ा सरप्राइज तो वो क्या हो सकता है, उन पे बात करूंगा। पहले मैं एज क्राइटेरिया को लेकर जो चीज थी वो क्लियर कर दी है, अब मैं बड़ा मौका हमें क्या मिल सकता है, ये जो चीजें ऑफिशियल साइट पे जो है वही मैं आपको बता रहा हूं। अब एक चीज तो क्लियर होगी कि एग्जाम तो होना है, vacancy आना है, क्योंकि उन्होंने खुद ये इस बच्चे को यहाँ पे जब इसने डेट डाला, एलिजिबिलिटी चेक किया, तो वो कह रहा है कि आप अगस्त बैच के लिए एलिजिबल हैं, मतलब अगस्त बैच बनेगा, बच्चा ट्रेनिंग पे जाएगा, तो अगर बच्चा जाएगा तो उसकी एग्जाम भी होगी, उसका रिजल्ट भी आएगा, उसका मेरिट भी आएगा, और अगस्त बैच में बच्चा ट्रेनिंग पे भी जाएगा। तो ये कब हो सकता है? आपने Navy का पीछे का ट्रेंड चेक करना, आप इस टाइम की लास्ट vacancy चेक करना, 26 अप्रैल को उनका Notification आया था। ये मैं अपने एंड से डेट नहीं बता रहा हूं, ये ऑफिशियल साइट पे जाके आप चेक करोगे या किसी दूसरी साइट पे जाके चेक कर लोगे तो आपको पता चलेगा कि लास्ट टाइम पे 26 अप्रैल को उन्होंने आपको Notification दिया था। और आपको पता है उन्होंने मतलब आपकी जुलाई तक आपका एग्जाम वगैरह मेरिट वगैरह आपको दे दी थी रिजल्ट वगैरह के साथ में। मतलब किसी भी एग्जाम को आप पीछे की 3-4 एग्जाम्स का ट्रेंड उठाओगे Navy का, 2 महीने का टाइम देता है, ओनली 60 डेज। पहली चीज ध्यान से सुन लेना, 60 डेज का टाइम आपको मिलेगा। दूसरी चीज, अगर मैं यहाँ पे ये बात करता हूं कि मान लीजिए अगर यही डेट जो लास्ट टाइम पे थी, अगर अपन इस महीने में मान के चलें या नेक्स्ट मंथ का फर्स्ट वीक मान के चलें, एक्सपेक्टेड है, ये मैं अपने एंड से बना के नहीं बता रहा हूं, एक्सपेक्टेड जो चीजें हैं, जो लास्ट टाइम का जो ट्रेंड था उसके बेसिस पे, तो बहुत जल्द आपको बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। दूसरी चीज, आपको भी पता होगा कि नो, जो आपका Navy के अगेंस्ट जो कोर्ट केस किया गया था, जो एक फेक Notification जारी किया गया था उसको लेकर, तो उन्होंने कहा कि साहब ये Notification हमारा नहीं है, मतलब उसमें ऑफलाइन एग्जाम का मोड था, 10,000 बच्चों के लिए बोला गया था, तो उन्होंने कहा कि जी नहीं, क्योंकि कोर्ट में ये चीज पूछी गई कि भाई आप केवल दस हजार बच्चों को एग्जाम क्यों करवा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी हमारा ये notification नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आप दस हजार बच्चों के लिए नहीं डाल रहे हैं notification. अब वो रियल था या फेक था, लेकिन जो भी उन्होंने उसको फेक करार दे दिया गया। लेकिन ऐसी ऐसी साइट्स हैं जिन्होंने आज तक फेक न्यूज नहीं डाली, वहां पर भी वो न्यूज थी। तो इसके पीछे का क्या राज है वो तो वही जाने या ऊपर वाला जाने, लेकिन उन्होंने तो मना कर दिया, चाहे वो उससे पीछे हट गए हो जो भी हो, लेकिन उन्होंने कहा कि वो फेक notification था। अब अगर vacancy डिले हो रही है, वो लास्ट मंथ की उनतीस तीस तारीख के आसपास फॉर्म भरने स्टार्ट होने थे और अभी अप्रैल चल रहा है, यानी बीस पच्चीस दिन लेट हो गया है। तो अगर notification आया तो एग्जाम और notification रिजल्ट के बीच में बहुत ज्यादा ड्यूरेशन नहीं होगी। तो इसका मतलब, और अगर सबको मौका मिला, क्योंकि कोरोना का जो एक्सक्यूज था वो तो मामला है नहीं अब, तो मतलब ये कुल मिला के कि उम्मीद है, हम उम्मीद, क्योंकि इसके कोई आपको कहीं ऑफिशियल साइट पे लिखा हुआ हो कि सभी बच्चों को मौका मिलेगा, ये चीज नहीं मेंशन की हुई है, लेकिन जो एक्सपेक्टेड चीजें हैं, जो फैक्ट्स हमारे साथ है, उसके बेसिस पे कि एग्जाम ऑनलाइन हो, सभी बच्चों को मौका मिलना चाहिए। और मिला तो किस बच्चे को सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलेगा? उस बच्चे को बेनिफिट मिलेगा जिसने तैयारी स्टार्ट कर दी है या तैयारी स्टार्ट करने वाला है। क्योंकि आपको लगता है कि notification आने के बाद मैं तैयारी स्टार्ट करूंगा तो बहुत पीछे रह जाओगे, क्योंकि टाइम बिल्कुल नहीं मिलने वाला। जैसे लास्ट टाइम बच्चे बाद में रो रहे थे कि सर notification आ गया, मैं क्या पढ़ूंगी, मेरा पेपर निकल जाए, कतई पॉसिबल नहीं है। तो बेटा इस बार उम्मीद है ऊपर वाले की कृपा मेहरबानी बनी और हम सबकी बात सुनी जाती है, तो यह है कि सबको मौका मिले, ऑनलाइन एग्जाम हो और एज क्राइटेरिया विथ प्रूफ मैंने आपको दे दिया है। तो अब आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं और कमेंट जरूर करना इसके रिगार्डिंग कि आप इस एज क्राइटेरिया में आते हैं या नहीं। ये एज क्राइटेरिया आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ये रिक्वेस्ट मेरी रहेगी। अब बच्चा ये सोचे कि सर बिल्कुल मौका मिलता है तो हमें तैयारी भी करनी है, तो यहां पे तैयारी के लिए मैं आपको बता दूं कि हमारी team dedicated NDA, CDS, airforce, navy, coast guard के लिए डेडिकेटेड बैच हमने प्लान कर दिया है, जो ऑल इंडिया, मतलब ऑल इंडिया का एकमात्र ऐसा एप्लीकेशन जो नेगेटिव मार्किंग के साथ में आपको क्या करता है, स्कोर देता है, क्लास में प्रैक्टिस करवाता है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं navy के लिए, airforce के लिए और कोस्ट गार्ड के लिए, हमारा बैच है वो तेरह अप्रैल से लॉन्च हो चुका है और सत्ताईस अप्रैल से उसकी क्लासेज स्टार्ट होगी। अब इसके पीछे भी एक रीजन था, सत्ताईस अप्रैल हमने यहाँ पे रखी है, आपके कोर्स की स्टार्ट डेट है सत्ताईस अप्रैल को पहली क्लास होगी। तो जो बच्चा हमारे इस बैच को ज्वाइन करना चाह रहा है, तैयारी ज्वाइन अपनी टॉप लेवल पे करना चाह रहा है, ये नहीं इंतजार कर रहा हो कि बाद में मैं चीजें तैयारी करूंगा, क्योंकि जो एक्सपेक्टेड, अगर अगस्त बैच यहां नहीं दिया होता तो हम ये मानते कि उनको अगस्त बैच के लिए बच्चे नहीं चाहिए, उन्होंने अगस्त बैच डाल रखा है, यानी एग्जाम भी करवाएंगे, रिजल्ट भी देंगे और मेरिट भी आएगी और बच्चों को ट्रेनिंग पे भी जाना है। तो बेटा ये चीज तो कंफर्म है कि vacancy भी आएगी और एग्जाम भी होगी। तो यहाँ पर हमारा भीष्म navy के लिए हो, चाहे airforce के लिए हो, कोस्ट गार्ड के लिए हो, यहाँ पर भीष्म लाइव बैच जिसमें टीचर्स आपको लाइव प्रैक्टिस करवाएंगे। कॉन्सेप्ट क्लासेज हमारी यूट्यूब पे होगी और Practice Classes हमारी माई RISING INDIA Application पे। ट्रिपल नाइन इसका एक बेसिक चार्ज रखा गया है। इनरोलमेंट स्टार्ट हो गया है। 25, 26 और 27 को इनरोलमेंट के बारे में आप सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम होगी, आपका, अ, कॉल वगैरह में या कोई इश्यू होता है तो क्लासेज आपकी मिस हो सकती है। ठीक है, तो पहले आप ज्वाइन कर लीजिएगा। 27 अप्रैल को पहली क्लास होगी तो क्लास मिस मत करिएगा। ठीक है, ये हमारे फीचर्स आपके लाइव बैच के लिए मिलेंगे। अगर मैं बात करता हूं सेल्फ रिवीजन के लिए नोट्स बैच, जो आपका टाइम बचाएगा और आपको प्रैक्टिस करवाएगा, आपको नोट्स प्रोवाइड करवाएगा, मॉक टेस्ट देगा, रैंकिंग देगा। बेसिक आपका चार्ज है फोर फाइव नाइन, पाँच सौ उनचास, और वही आपकी वैलिडिटी 27 अप्रैल से 15 सितंबर। चाहे आप कोर्स को कभी भी इनरोल करें, 13 अप्रैल से आपके इनरोलमेंट स्टार्ट है। ये नोट्स बैच है और ये लाइव बैच है। अगर इसके बाद में भी आपका कोई डाउट बचता है तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी डाउट आपका बच रहा है तो आप उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं और तैयार हो जाइए। मैं एक ही बात चाहूंगा कि इस एज क्राइटेरिया के लिए मैं आपका कमेंट चाहूंगा कि ये जो एज क्राइटेरिया हमने यहाँ पे चेक किया है, ऑफिशियल साइट पे जाके उस एज क्राइटेरिया में आप अपने आप को इंक्लूड करते हैं तो ये कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा मेरे शेरों। और दुआ करता हूं कि आपकी और हमारी ये जो उम्मीदें हैं ये जरूर पूरी हो और आपकी जो मेहनत है, आपको जो मौका मिलेगा उस मौके में अपने को चौका लगाने की बारी आप सबकी है, तो उसके लिए जुट जाइए, अपने आप को पॉजिटिव रखिए और बेटा मेहनत स्टार्ट कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद।